स्ट्रेट टू द पॉइंट कि ये जो वीडियो साइड में चल रही है, इसमें बच्चा कह रहा है कि मेरे पापा मेरे साथ नहीं खेल अ, मेरे पापा के पास अगर मैं किसी बात के लिए जाता हूँ तो वो गुस्सा करते हैं, एकदम चिढ़ जाते हैं, मम्मी मेरे साथ खेलती नहीं है, मैं अकेला हूँ, और वो बच्चा रोने भी लग जाता है, उसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं। तो ये तो एक एग्जाम्पल है। एंड दूसरा एग्जाम्पल जब मैं अपने आसपास देखती हूँ, मैं एक बारह साल के बच्चे की माँ हूँ, यानी कि वो बारह साल का फेज जो है मैंने देखा है, है ना, मेरे बच्चे का वन डे से लेकर अभी तक। और जब मैं आजू बाजू देखती हूँ, parents are going crazy seriously. First of all तो देखो, किसी की तो बहुत मजबूरी होती है कि दोनों को ही जॉब पे जाना पड़ता है, तो बच्चे को अकेला रहना पड़ता है, या तो किसी मेड के पास रहेगा या दादा दादी के पास रहेगा या किसी और के पास रहेगा, कोई लड़की आती है, है ना, ऐसे रहते हैं। या फिर किसी को बस ऐसे ही करनी ही है जॉब, मतलब उसका एम्बिशन ही है जॉब करने का, होता है ना। लेकिन वो बच्चा जो है वो फिर लेफ्ट अलोन घर में, या फिर आप दोनों इधर उधर अपने, जैसे मेरी सिस्टर भी है, वो भी अपना वर्क फ्रॉम होम कर रही होती है, तो वो अपने दूसरे रूम में होती है, पापा दूसरे रूम में होते हैं, but they are twins actually. Twins का ये एक बेनिफिट है कि वो एटलीस्ट दोनों एक साथ आपस में तो खेल लेते हैं, एंड वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं पेरेंट्स तो एटलीस्ट बीच बीच में आते हैं और मिलते हैं। बट जो पेरेंट्स एकदम दोनों ही बाहर चले जाते हैं, बच्चे मेड के पास ही रहते हैं, तो वो बच्चे भी अपने आप को अकेला ही समझते हैं। मैं भी जॉब करती थी, फिर मैंने प्रेगनेंसी से पहले ही जॉब क्विट कर दी थी, छोड़ दिया था, क्योंकि मेरा my priority was my child. हर किसी की अपनी अपनी प्रायोरिटीज होती हैं, डिपेंड करता है, बट पता नहीं क्यों, लेकिन हर किसी का, जैसे मैं तो बहुत ज़्यादा वो थी, कंसर्न थी अपने बच्चे को लेकर के, तो मैंने तो थ्रू आउट प्रेगनेंसी भी बहुत आई एंजॉयड माई प्रेगनेंसी, है ना। Although I was on four months bed rest initially, जो फोर मंथ्स होते हैं ना शुरुआत के, है ना, तो उसमें बात यह है कि जैसे ये बच्चा कह रहा है कि मैं अकेला रहता हूँ, मम्मी डांटती है, पापा डांट देते हैं, अकेला ही खेल रहा हूँ, कोई मुझसे प्यार नहीं करता है। ये बच्चे के मन पे इतनी बड़ी बात कैसे आ जाती है? जब मैं आजू बाजू देखती हूँ, parents are going crazy for kids studies. Six class के बच्चे के एग्जाम चल रहे हैं एंड पंद्रह दिन बाद उसके एग्जाम आएंगे एंड अभी से उसको तो बच्चा इज लॉक्ड इन होम। क्यों भैया? मेरा आ, मैं अपने एग्जाम, मेरे अपने एक्सपीरियंस से एक चीज़ आपके साथ शेयर करती हूँ कि मैंने अपनी बेटी को <laughs> किसी एग्ज़ाम में मैं उसको मना करती हूँ कि एग्ज़ाम में नहीं पढ़ना, ये मेरा तरीका है अभी तक, सिक्स सेवन तक तो यही रहेगा। उसके बाद अब मैं उसको धीरे धीरे कहने लगी हूँ कि थोड़ा सुबह उठ के पढ़ो, रात को पढ़ने की आदत मत डालो, सुबह थोड़ा पढ़ लो, है ना, स्कूल में पढ़ लो। बच्चा जो है सुबह आठ बजे से लेकर तीन बजे तक तो स्कूल के चक्कर काट रहा होता है, उसके बाद वो आएगा, एक घंटा खाना खाएगा, तब तक वो अपना टीवी देखेगा, थोड़ा एंटरटेनमेंट करेगा, फिर थोड़ा फिर से अपना होमवर्क करने में लगेगा। अब क्या उसको थोड़ी देर खेलने का भी राइट नहीं है बाहर? हाँ, तो मतलब मैं उसके ऊपर बंदिश लगा दूं कि नहीं मत जा पढ़ाई कर, नहीं मत जा ट्यूशन जा, नहीं मत जा अबेकस क्लास जा, नहीं मत जा जूडो क्लास जा। एक तो अबेकस के पीछे भी पगला रहे हैं पेरेंट्स। Ma'am I just don't understand this abacus का सिस्टम सीरियसली। वो बच्चे यूं यूं करके पता नहीं क्या कर रहे होते हैं भाई, उनका मेंटल लेवल मेरे को तो नहीं समझ में आता। जो पेरेंट्स अबेकस कराते हैं बच्चों को, <laughs> I don't understand. ठीक है भैया, वो बच्चा कर लेगा, है ना। अगर आपकी हिस्ट्री ऐसी है कि आपके घर में सब पढ़े लिखे हैं, सबका दिमाग तेज है, तो बच्चा कर ही लेगा आगे पीछे कुछ ना कुछ, है ना। ऐसे मैं भी मिहिका के पीछे ऐसा कभी तरह नहीं पड़ती कि पढ़ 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 पढ़, बट I know कि उसको पढ़ना तो है ही, पढ़ना तो है ही, पढ़ने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं है दूसरा, है ना। पढ़ना तो पड़ेगा ही, क्योंकि नौकरी करनी है ना किसी की, गुलामी तो करनी है, तो पढ़ना तो पड़ेगा ही। <laughs> तो भाई पढ़ो, लेकिन एक छोटा बच्चा उसकी जो कुछ रिक्वायरमेंट्स होती है, एक इमोशनल फिजिकल उसकी रिक्वायरमेंट्स है कि उसको थोड़ा खेलना है बाहर, उसका मन है बाहर खेलने का, उसका मन नहीं है वो कुछ इस टाइप के क्लासिकल डांस करने का, लेकिन हमने जबरदस्ती उसको डाल रखा है कि उसको करना है, जस्ट because अपना वट ऊपर होएगा कि हाँ हमारा बच्चा जो है कथक करता है, हम्म, हमारा बच्चा जो है अबेकस में ये, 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 ये ऐसे ऐसे जोड़ देता है, है वहां जाके वो अवार्ड जीत के आया है, ठीक है, अच्छी बात है, but then give them some time to play also. ऐसा नहीं कि उसके पंद्रह दिन बाद एग्जाम है और वो अभी से जो है बस लॉक्ड, पढ़ो पढ़ो। भाई उसके एग्जाम सिक्स के हैं, आई ए एस के एग्जाम नहीं है उसके, ना ही वो इंजीनियरिंग कर रही है या ना ही वो डॉक्टर बन रही है अभी भी। हाँ, अभी तो उसकी क्या रिक्वायरमेंट है, अभी वो बच्ची है, उसके दिमाग को इतना थोड़ी ना, बच्चे हैं उनका जो जहां तक उनकी समझ है वो ये है कि यार मुझे भी खेलना है, मुझे भी ये स्वीट्स खानी है, अभी मुझे इसके घर जाना है खेलने, अभी उनकी ये समझ है। अभी उनको हम रोकते टोकते हैं तो उनको लगता है कि यार ये कैसे दुश्मन है क्या ये माँ बाप, थोड़ी देर तो खेल ले दो ना, आधा घंटा एक घंटा तो खेल ले दो, इतना तो उनके लिए कंपलसरी है। और एक दो बच्चे मैंने ऐसे भी देखे हैं, I've seen, I've seen, एक कबूतर उड़ना तो जानते ही नहीं है, है ना। <laughs> तो क्या हुआ, वो बच्चे ने साइकिल ली एंड उस पर चढ़ा दी, वहीं मर गया वो कबूतर। And that kid was smiling. What do you think कि उसका मेंटल लेवल किस हद तक मतलब डैमेज है वो यहाँ पे, मतलब how much he is stressed, how much that child is stressed. बच्चा है भाई वो तेरह चौदह साल का, how can he kill a bird and feel satisfied? How? Somewhere the parents are responsible really. ये मुझे सीरियसली नहीं समझ में आता कि इतना क्या रश है पैसा कमाने का यार। You stay home, अगर आपका बच्चा का लेवल अभी इस लेवल पे पहुंच गया है then you stay home, थोड़ा कम खा लो, Take care of your child. ठीक है, तो यही चीज़ें हैं यार कि ना बच्चों को थोड़ा टाइम दो। जब मीनू छोटी थी ना, तो जैसे वो बच्चा है, जब मैंने शुरुआत में एक वीडियो प्ले करी, वो बच्चा खुद ही अपने टॉयज से खेल रहा है। मैं बैठती थी मीका के साथ, लिटरली मैं बैठती थी मीका के साथ, जब जितनी भी देर वो खेलती थी उसको कलर्स सिखाती थी उस, या नहीं भी सिखाती थी। मतलब मैंने एक बात सोच रखी थी कि नहीं सीख रही, नहीं सीख रही, कोई बात नहीं, आज वो रेड कलर बोलेगी, कल भूल जाएगी। अगर दस दिन तक कंटिन्यू मैं उसको ये दिखाऊंगी कि ये रेड कलर है, ये वाइट कलर है, ये वाइट कलर है, ये वाइट कलर है, ये वाइट कलर है, उसके माइंड में अपने आप ऑटोमेटिकली बैठ जाएगी। लोग बच्चों को चलाने की जल्दी करते हैं, जैसे बच्चा आठ महीने का हुआ उसको पकड़ के उठाएंगे बिठाएंगे, उसके पैर बह जाएंगे, वो चल जाएगा। ये ह्यूमन इंस्टिंक्ट्स हैं, ये बेसिक है, ये सब होएगा ही होएगा। जबरदस्ती हर चीज में क्यों इतना रश करना है आपको बच्चे के लिए, ये बात मुझे नहीं समझ में आती सीरियसली। मैं मैं अपनी सोसाइटी में सबको ही देखती हूँ, मतलब फर्स्ट क्लास का बच्चा ट्यूशन जा रहा है, सेकंड क्लास का बच्चा ट्यूशन जा रहा है, नर्सरी का बच्चा ट्यूशन जा रहा है। भैया क्यों जा रहे हैं बच्चे ट्यूशन, मुझे ये नहीं समझ में आता किस लिए। मतलब वो बेचारा बच्चा पहले तो स्कूल में पढ़े है ना, फिर घर आके पढ़े, फिर क्लास जाके पढ़े, फिर उसका होमवर्क करे। हाँ, मैं मैंने बीच में ना, बीच में क्या तीन साल पहले मैंने भी ट्यूशन लेना स्टार्ट किया था, तो मेरे को पता है मैं मैं उनको बच्चों को ना होमवर्क नहीं देती थी। मैंने कहा यही कर लो। पेरेंट्स मुझसे बोलते थे आप इनको होमवर्क दिया करो। अरे मैंने कहा स्कूल का होमवर्क कम है क्या उनके, let them be, जो वो कर रहे हैं उनको करने दो ना। कितना करेगा बच्चा यार, कितना प्रेशर वो हैंडल करेगा बच्चा। और एक चीज मुझे ये समझ में आती है, सेवन्थ तक एट्थ तक किसी बच्चे को ट्यूशन की जरूरत नहीं होती है, ये फैक्ट है, किसी बच्चे को नहीं होती है। थोड़ी देर माँ बैठे, वो जो भी होमवर्क है उसका वो निपटा है, बस that's it. और स्कूल में पढ़ते ही हैं बच्चे फ्री टाइम में, that's it, really that's it. अगर बच्चे का दिमाग तेज है वो एक ही बार में लाइन, ऐसा कई पेरेंट्स को लगता है ना कि दो घंटे बैठ के पढ़ना चाहिए इसको, हम्म, ऐसा नहीं होता। पता है क्या होता है, अगर बच्चे ने पढ़ लिया, अगर उसको एक ही बार में वो याद हो गया है, then why she needs to sit here for two hours. उसका दिमाग तेज है ना, उसको आता है पढ़ना, she know कि भाई मेरे को आ गया समझ में, अब मैं कितने घंटे तक बैठ के पढ़ूं इसी एक क्वेश्चन को, क्यों? तो ये भी बच्चे का एक वो भी तो चेक करो ना कि यार वो बच्चे को अगर <laughs> पंद्रह मिनट में एक चैप्टर याद हो गया, then she doesn't need to sit here for two long hours. Okay, तो ये था मेरा खुद का एक्सपीरियंस कि जितने भी नंबर आए तुम्हारे, that's okay, that's okay, I am okay. धीरे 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 बच्चों को खुद अपने आप एहसास होता है कि यार मुझे ना अब क्लास में अच्छे मार्क्स लाने हैं, अब अच्छे परसेंटेज लाने हैं। मतलब मैंने यही ऑब्जर्व किया है कि अगर आप बच्चे को ट्यूशन भेजोगे तो वो नहीं, वो स्ट्रेस हैंडल कर पाता। और ट्यूशन का दर्द मुझे भी पता है, क्योंकि देखो क्या होता है ना, जब पेरेंट्स के पास टाइम नहीं होता या मदर कम पढ़ी लिखी होती है, तो सब ये सोचते हैं कि बच्चे को ट्यूशन भेज देते हैं और वो ट्यूशन से बहुत अच्छा पढ़ लेगा।
हमारे ट्यूशन वाले सर हमारे घर आते थे पढ़ाने and he was very abusive, he was very abusive. तो हमको तो स्ट्रेस ही रहता था कि यार ये क्यों पढ़ा रहा है हमको, और पेरेंट्स से कह भी नहीं सकते कि इसको हटाओ, क्योंकि वो उस टाइम तो रिश्ते ही ऐसे होते थे ट्यूशन मास्टर से कि साहब जी, टीचर जी आप चाय पियेंगे, हैं आप पानी पियेंगे, नाश्ता लाएं आपके लिए। ओ मास्टर मास्टर नहीं होता था वो, ही वाज इविल। <laughs> अभी तो मैं यही बोल सकती हूँ, ऐसे ऐसे चुमटे बढ़ते थे हमारे, मैं मजाक नहीं कर रही हूँ। वो एक बच्चे का जो मेंटल लेवल होता है वो यही होता है कि अरे ये मार रहा है और ये कैसा गंदा टीचर है। आज के टाइम पे तो स्कूल में भी अगर मारता है ना तो कोई पेरेंट्स चल जाते हैं। मैं खुद गई हूँ दो बार <laughs> जब मेरी बीवी बहुत छोटी सी थी। अब तो कोई नहीं, अब हिम्मत ही नहीं है किसी टीचर की कि कोई मार ले बच्चों को। हाँ ठीक है, थोड़ा बहुत पनिशमेंट बच्चों को भी, कि पनिशमेंट मतलब ऐसे नहीं कि भाई पढ़ोगे नहीं तो कुछ तो होगा, <laughs> हाँ एग्जाम में अच्छे नंबर नहीं आया तो कुछ तो होगा। और कई पेरेंट्स ऐसे होते हैं जिनको कोई लेना देना नहीं है। ऐसा नहीं है कि पढ़ाई लिखाई मत कराओ अपने बच्चों को, बट कराओ एक लिमिट में, उनको थोड़ी देर खेलने भी दो। ऐसा भी नहीं कि आपका बच्चा दिन भर ही बाहर खेल रहा है, उसको थोड़ा सा डिसिप्लिन भी होना चाहिए कि एक सात आठ साल तक बच्चे को अनकंडीशनल लव मिलना चाहिए, उसके बाद उसको थोड़ा सा डिसिप्लिन भी सिखाना पड़ता है कि भाई हाँ एक घंटा बैठ के पढ़ो, चाहे अपनी स्कूल बुक पढ़ो, चाहे अपनी कोई स्टोरी बुक पढ़ो, चाहे कुछ और पढ़ो या कुछ अपनी एक्टिविटी करो, बट एक डिसिप्लिन में कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ तो करते रहना पड़ेगा ना, कोई ना कोई एक्टिविटी एक बच्चे को, अदरवाइज उसका माइंड डेवलप कैसे होगा अगर वो बच्चा सिर्फ दिन भर बाहर ही खेल रहा है, which is not allowed, which which should not be allowed actually, कि यार थोड़ी देर खेल के आओ, दो घंटा खेल लो शाम को, या सुबह के दो घंटा खेल लो तो अच्छी धूप भी मिलेगी, बट सुबह तो सब बच्चे स्कूल जाते हैं तो शाम को दो घंटा खेल लो, बट स्कूल से आने के बाद नाश्ता वाश्ता करके थोड़ी देर अपना एंटरटेनमेंट करके फिर थोड़ी देर पढ़ो। हम्म तो मेरा तो यही ऑब्जर्वेशन है कि बच्चों को जो है थोड़ी सी फ्रीडम के साथ साथ थोड़ा डिसिप्लिन भी सिखाना चाहिए और पेरेंट्स शुड ऑल्सो इन्वॉल्व, क्योंकि कई बार जब मेरा भी इन्वॉल्वमेंट नहीं होता है ना मीका में, मीका गुस्सा हो जाती है कि क्या है आप तो अपने मोबाइल में लगी रहती हो, इसलिए मैं अपना सारा काम जो है मोबाइल का उसके आने से पहले यानी कि दो बजे से पहले अपना सब निपटा लेती हूँ, उसके बाद मैं ना मोबाइल को देखती भी नहीं हूँ सीरियसली, बस बीच बीच में कभी कभी व्यूज चेक कर लेती हूँ तो और कुछ नहीं। तो बस ये मेरा एक्सपीरियंस था जो मैंने आज आपके साथ शेयर किया है। एंड पेरेंट्स प्लीज़ प्लीज़ बच्चों पे थोड़ा सा ध्यान दो, बच्चे जो है बहुत ज़्यादा मोबाइल एडिक्ट भी हो रहे हैं। ये स्कूल्स ने भी तो बहुत ज़्यादा, स्कूल्स ने बहुत केओस क्रिएट किया है ये मोबाइल से। मतलब कोविड में अगर तुम्हें मोबाइल देना पड़ा हमें बच्चों को, तो अब स्कूल्स के लिए ये बहुत ईजी हो गया है कि ओ भेज दो होमवर्क, ओ भेज दो होमवर्क, बच्चा मोबाइल देख के कर लेगा। I am just hating this concept now कि भाई कम से कम ट्वेल्थ क्लास तक तो उनको मोबाइल पे होमवर्क मत दो। क्या किताबें नहीं है क्या? हम क्या बचपन में स्कूल में नहीं पढ़े? हाँ, हमने क्या कभी होमवर्क नहीं किए? स्कूल में टीचर खुद लिखवाती थी, बड़े बड़े आंसर भी लिखवाती थी, अम, वो डिक्टेशन करवाती थी। अभी आजकल ये सब बंद, हाँ वो बस ऐसा मोबाइल में भेज देंगे। I just hate this concept. उसको बच्चों को वहां करवाओ यार, ये सब पेरेंट्स को अपने स्कूल्स में भी बोलना चाहिए। मैं तो लेटर लिख लिख के भी आती हूँ, पता नहीं क्या कुछ होता ही नहीं है। अकेले एक पेरेंट्स से करने से कुछ नहीं होता है, सबको करना पड़ता है। आई थिंक आप सबको भी ये पहल करनी चाहिए कि स्कूल में मोबाइल का जो यूजेस है ना वो बंद करवाना चाहिए हर स्कूल में। This mobile is just spoiling our kids mental level, mental states, मतलब उनका जो संतुलन है वो बिगाड़ रहा है सीरियसली। क्योंकि कुछ भी बोलो बच्चे से मोबाइल मांगो, वो फट दिखा देते, देखो ये स्कूल की ऐप में मैं होमवर्क कर रही हूँ, देखो ये स्कूल की ऐप में मैं होमवर्क, क्या करेगा बच्चा, उसको करना ही पड़ेगा ना, ऑप्शन नहीं है उसके पास। चलो ठीक है, तो आई होप आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। आया तो प्लीज़ थोड़ा सा लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना। Bye, have a nice day.